हेलो फ्रेंड्स तो जून 2016 के इंदर एक कोश्चन पूचा गया था जो कि बेंट रूल की एप्लिकेशन पर बेस्ट था कोश्चन तो इस कोश्चन को करने चे पहले हम इसके कुछ कंसर्ट के बारे में पढ़ेंगे और उसके बाद इस कोश्चन को सोल करते हैं और इस ट्रूल डारेक्टिट्स एस क्रेक्टर ट्वाड्स मोर एलेक्ट्रो पोजिटिव सब्सिट्वेंट्स जहां तक मुझे यहाद है दिसंबर 2018 के अंदर भी बेंट रूल पर कोश्चन था तो देखिए इस पर कोश्चन कैसे है कि मालो अगर आपको बोलते ही जैसे s p c triple bond c इसमें s क्रेक्टर और p क्रेक्टर यहां 50% s क्रेक्टर पशर्संट क्योंकि इसकी हविजेशन के स्पी इसी तरह आपको c double bond c इसमें क्या होगा sp2 that's and p 25 anybody 75 पर संट तो यह प्रविंट्री यह सब्सक्राइब और तौ यह और घ्रश्ण पादध करते हैं तो यह बोलते हैं कि मौर्ट्रो फ्लोरिन और यहां कलोरी तो यह क्यों होता है कि माल लीजिए इस करेक्टर जहाँ जाएगा वहाँ क्या होगा एलेक्ट्रो पॉजीटिव तो देखिए दिए सफ च्रेक्टर्ट ज्यादा विंदसे बॉंड जू बॉंड एंगल भी क्या होगा ज्यादा अपको एक बात यह. बड़ी क्या होगा आ aan पोजही चाएं accusř करेक्टर यह ज्यादा होगा मोर्नेश मर्ण यी दिखा सिंल bandits ठीक दोस्तों तो अभी यह बोला गया है कि एस ग्रेक्टर वहीं जाएगा जहाएगा जहाएगा इलेक्ट्र पोजिटिव सब्स्ट्ट्ट होगा माली जी इस एक्सिस इन दो बॉंड पर क्या होगा अगर कलोरिन है तो यहां एस ग्रेक्टर जादा इस बॉंड के अंदर और इस बॉंड के अंदर तो मींस यहां क्या होगा लेस एलेक्ट्रो पो लेक्ट्रो नेगटिव एलिमेंट्स जाएगा और इलेक्ट्रो नेगटिव एलिमेंट कहां जाएगा दूसरी साइड तो जहां इलेक्ट्रो नेगटिव एलिमेंट्स होगा वहां क्या होगा पी क्रेक कोस्टन्स अभी करके सोल करके देखते हैं दूसरा अगर स्क्रेक्टर ज्यादा है तो बॉंड लेंथ पर क्या फर्क पड़ेगा तो देखिए एस क्रेक्टर ज्यादा है इसकी वजाएं यहां 50 परसंट यह 25 परसंट बॉंड लेंथ भी क्या होगी कम तो बाइब हार पास दो इत्रकुषिस टाइप से हैं तो यहां एन फ्लोरीन फ्लोरीन अब इस कोश्चन के अंदर देखिए आप से पूछता है डी 1 और डी 2 बोल देता हूं इसको डी 1 बोल देता हूं इसको डी 2 तो किसकी बॉंड लेंद ज्यादा होगी एन 1 दोनों मेंसे दोनों केस्टन में डी 1 यहां ज्यादा होगी है डी 2 तो देखिए यहां क्या हाइट्रोजन हाइट्रोजन तो यहां इलेक्ट्रो नेगटिव एलिमेंट्स यहां नाइट्रोजन नाइट्रोजन के बीच बॉंड है यहां हाइट्रोजन है इलेक्ट्रो नेगटिविटी हाइट्रोजन की कम है तो पॉजिटिव वाली साइड कौन सा क्रेक्टर जाता है एस क्रेक्टर इसमें स्क्रेक्टर होगा इसमें स्क्रेक्टर एस क्रेक्टर तो इन्वे अगर एक्स क्रेक्टर है तो यहां क्या रहा होगा पी क्रेक्टर ज्यादा रहा होगा अब देखिए यहां नाइट्रोजन फ्ल hipp-si यह वाला question यहां क्या होगा एश कारेक्टर यॉयां नॉभाब सुम्धक्रिके छादा होगा कि यह बात वीर्स तो इसमें क्या होगा इसको को डी वन बोलते हैं इसको डी यू बोलते हैं क्या बोलोगे डीska लिवागत आपके लिए प्रक्टिस के लिए सब्सक्राइब करने से पहले इसकी एक बार स्टेट्मेंट को ध्यान से देख लीजिए चूजदा क्रेक्ट ओप्शन फॉर कार्बोनिल फ्लॉराइड विद रिस्पेक्ट टू बॉंड एंगल एंड बॉंड लेंड तो आपको चार ओप्शन सेट करके दिये हुए सबसे पहले आपको अगर इसकी स्ट्रक्चर नहीं बताए तो आप यह कॉस्चन नहीं कर सकते हैं तो सबसे पहले कार्बोनिल फ्लॉराइड सी ओ एफ टू लेंद्ध में कौन सी ज्यादा कौन सी कम है तो ओवराल कोस्टन था यह अब देखिए इस कोस्टन के अंदर आपको मैं बता देता हूं कि सबसे पहले एक कोस्टन और है एक जो पॉइंट जो नोट करने वाला है वह कर लीजिए अगर ट्रिपल बॉंड है तो वह ज्यादा रिपल्शन करेगा उसके बाद लोन पेर उसके बाद लोन पेर के बाद डबल बॉंड और फिर सिंगल बॉंड ठीज दोस्तों तो सबसे ज्यादा अगर ट्रिपल बॉंड है तो उसका रिपल्शन फिर लोन पेर का फिर डबल ब कार्बन फ्रॉरीन के भॉंड के बीचमें क्या hist रॉन सा एक्टर जादा होगा एस्कि पी क्रेक्टर जादा होगा क्योंकि ओर इलेक्ट्र नेग Princetorig और यहां क्या हो responds समझारी दोस्तों आप देखें दूसरा फेक्टर क्रें करें तो यह बॉंड यंगल क्या ऌगा क्योंकि जहाँ ऊठरीं क्या होता है वहां दोन को है कम तो फोक्त-व देख सकते हैं एफ फेंड रहने वाला है F-C-O से ठीक दोस्तों उसके बाद अगर बात करते हैं यहां अगर दूसरा यह वाला देखे अगर जो डबल वौन्ड ट्रिपल बॉन्ड और लोन पेर वाले रिपल्शन की बात करते O F S O WALA BOND क्या करेंगा INCREASE करेंगा तो यां से यह देख सकते हो दूसरा यह देख है तो S का क्या होगार इस क्रेक्टर जज्ञादा है means वह Biz यह वह भाणेंगल ज़्यादा तो एक तो यह निकल गया है हमारे पास की F C F BOND क्या है छोटा है F C O से ठीक है दूसरा देखिए, बॉंड लेंद की बात करता है, एक तो सिंपल अगर आपको structure पता है, तो आप डारेक्ट बता सकते हो, कि कौन सा बॉंड लेंद छोटता होगा, कौन सा बड़ा क्यों की, यहाँ double bond है, और यहाँ single bond है, तो आप डारेक्ट बॉल सकते हो, CEO bond क्या होगा, छो यहाँ S करेक्टर होगा, क्या होती है, bond length, S करेक्टर होतो, bond length, कम होती है, और P करेक्टर होतो, bond length, ज्यादा होती है, तो देखिए, इस option को find out कीजिए, आप कौन सा correct answer है, तो देखिए, पहले के अंदर आपको बोला गया है, F, C, F bond, बड़ा है, F, CO bond से, और C, F bond length बड़ी है, CO bond length से, तो यह option तो ठीक है, C, F bond, ज्यादा बड़ा होगा, CO से, बट पहला जो bond angle वाला है, वो क्या है, गलत, दूसरा देखिए, F, C, F, इसके बाद मैं आपको एक दो, इसको bind up करके दुबारा बताता हूँ, इस question के बाद कि आपको क्या-क्या ध्यान रखना है, दो, वो normally सबको पता होते हैं कि center of electronegative atom की central atom पे और surrounding atom पे, तो दूसरे में देखिए, F, C, F bond फिर से बड़ा बता रखा तो यह option भी गलत, तीसरे option में देखिए, C, F, C, F, C, F, C, F, C, F bond क्या है, छोटा है, F, C, O, bond से, ये ठीक है, C, F, bond length भी क्या है, C, O, से, ज्यादा तो option, इसका right option क्या हो जाएगा, 3, थे दोस्तों, उसके बाद देखिए, जो हमने बात की, band rule की, तो band rule से पहले मैं ये बोल देता हूं कि band rule में जो question एक बार पहले और पुछा गया है, उसको भी मैं discuss करूँगा तुमारे साथ की, यहां ये बोलता था कि electronegative atom कुछ ऐसे statement थी, electrone आपके लिए question यहां, दिख देता हूं कि जिसमें से कौन सा आपको correct find out करना है, आपको CEO की bond length बतानी है, CEO की bond length, किस में ज्यादा होगी, किस में कम होगी, यह भी आपके लिए second practice question है, अगर इसको solve करना हो इस type के question को, तो आप comment section में जुरूर बताए, अगर हो जाता है, तो सबसे ची बात है, thank you so much.